यदि आपकी कोई ज़मीन है और उस ज़मीन का विवाद चल रहा है और आपका मामला कोर्ट में है, कोई जो आपके विपक्षी हैं वो यदि ये चाह रहे हैं कि इस पे घेरावा कर दिया जाए, मतलब एक मतलब बाउंड्री दे दिया जाए, इसको जो है अपने अंडर में जो है कब्जा करना चाहता है, ठीक, अभी ज़मीन जो है वो खाली है, तो आज जो ये परमानेंट स्टे है आप इस पे कैसे लगाएंगे, मतलब कैसे मिलता है ये परमानेंट स्टे, और मिलने के बाद जो है कोई भी उस पे घेरावा जो है कर सकता है या पुलिस का जो है मदद लेना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, हम आज उसकी बात करते हैं। तो देखें, अगर ये जो प्रॉपर्टी है, सबसे पहले अगर इसका कोर्ट में विवाद है तो आपको इंजंक्शन पिटीशन जो है वो फाइल करना पड़ेगा इस पे स्टे लेने के लिए। ये स्टे जो होगा वो परमानेंट stay order होगा। कोर्ट के द्वारा द्वारा जब एक तरह से रोक लगा दिया जाएगा, ठीक है, हाँ, कोर्ट का जो रोक होता है अगर उसमें एक उसको परमानेंट जब तक फैसला नहीं होता है तब तक अगर एक अनिश्चित समय के लिए, एक होता है कि निश्चित समय के लिए रोक लगा दिया कि छः महीने के बाद जो है ये, लेकिन एक अनिश्चित समय के लिए अगर मान लेते हैं रोक लगा दिया गया है, है ना, तो अगर उसका उल्लेख नहीं किया गया है तो आप समझ सकते हैं कि यह आदेश सिर्फ छः महीने के लिए होगा, मतलब आप ये छः माह के लिए ही होगा। लेकिन अगर उसमें एक समय दे दिया गया कि नहीं जब तक फैसला नहीं होता है तब तक इस पे स्टे लगा हुआ रहेगा, तो इसमें क्या होगा कि जब तक फैसला नहीं होगा तब तक ये इस पे स्टे है, कोई भी पक्ष कुछ भी नहीं कर पाएगा। क्योंकि जब कोर्ट के द्वारा स्टे लगाया जाता है तो उसके बाद एक बार अगर कोर्ट के द्वारा स्टे लगा दिया गया तो उसके बाद जो है उस पे जो है किसी प्रकार का घेरावा तो दूर की बात है, है ना, यहां पर आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि इस पे हम फसल लगा लेंगे तो वो भी नहीं लगा सकते, इसलिए उस पर रोक है। किसी भी पक्ष को हो सकता है कि विवाद हो जाए। अब एक ऐसा मामला आया था कि जो कि ऐसा किया कि कोर्ट के द्वारा स्टे लगा हुआ था और उसके बाद उस जमीन का रजिस्ट्री कर दिया गया। तो आपको बता दें इसमें ऐसा हुआ कि जब रजिस्ट्री कर दिया, कोर्ट का तो स्टे था, तो वो सभी पे जो संपत्ति का मालिक था वो अवमानना का जो है याचिका दायर किया और यहाँ पर जो निबंधन कार्यालय के रजिस्ट्रार थे, तहसीलदार थे, सबको जो है नोटिस किया गया था और पर जो है एक तरह से फिर कार्रवाई किया गया।
बाद में जो है अपना पक्ष रखने के लिए जो तहसीलदार के द्वारा या जो है निबंधन कार्यालय के द्वारा ये कहा गया कि उनको ये पता नहीं था कि इस ज़मीन पे पहले से स्टे लगा हुआ। लेकिन ऐसा भी होता है। तो अगर आप ज़मीन पे रोक लगाना चाहते हैं ताकि दूसरा पक्ष कुछ भी नहीं कर सके तो आप जो है सबसे पहले अपने वकील से बात करें कि आपको परमानेंट स्टे मिले। उसके लिए इंजंक्शन पिटीशन जो है वहाँ पर उसका याचिका दायर करना पड़ेगा। और अगर आपको परमानेंट स्टे मिल गया तो फिर आपको किसी प्रकार का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी लड़ाई लड़िए। अगर दूसरा पक्ष कुछ भी करता भी है तो आप उसकी शिकायत फिर कर सकते हैं और उस, उसको हो सकता है कि जेल भी हो और उसको जुर्माना भी भी लग सकता है, इसलिए कि वो कोर्ट के द्वारा जो आदेश दिया गया उसका वो अवमानना कर रहा है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।